चलो दोस्तों, राजस्थान में पशुधन के बारे में पढ़ते हैं। पशुधन तो राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में पशुधन का योगदान कितना है? दस दशमलव नौ नौ प्रतिशत, यानी लगभग ग्यारह परसेंट। राजस्थान देश के कुल दुग्ध उत्पादन का चौदह दशमलव चौदह दशमलव छः तीन परसेंट उत्पादित करता है और प्रथम स्थान पर है। राजस्थान देश के कुल ऊन उत्पादन का बयालीस दशमलव चार पाँच प्रतिशत उत्पादन का प्रथम स्थान पर है। राज्य में देश के कुल पशु धन का दस दशमलव दस दशमलव पाँच आठ प्रतिशत पाया जाता है तथा पशुओं की कुल संख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश के पश्चात दूसरा स्थान। पशुगणना, पहली पशुगणना उन्नीस सौ उन्नीस बीस में हुई थी तथा स्वतंत्रता के पश्चात पशुगणना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। प्रत्येक पशुगणना प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद राजस्व मंडल अजमेर द्वारा आयोजित करवाई जाती है। नवीनतम पशु गणना 2019 में करवाई गई थी, जो क्रमानुसार बीसवीं पशुगणना है तथा तथा पहले डिजिटल पशुगणना है। इससे पहले उन्नीसवीं पशुगणना 2022 में करवाई गई थी। नस्ल आधारित पहली पशुगणना 2007 में करवाई गई। राजस्थान में 2019 में पशुओं की कुल संख्या पाँच दशमलव पाँच दशमलव छः आठ करोड़, जो 2012 में पाँच दशमलव पाँच दशमलव सात सात करोड़ थी। अतः 2012 से 2019 के अवधि में पशुओं की संख्या में नौ लाख की कमी आई है, यानी एक दशमलव छः एक परसेंट की कमी आई है। 2012 से 2019 में परिवर्तन तो वृद्धि, भैंस में वृद्धि हुई है, भैंसों में पाँच दशमलव पाँच तीन परसेंट, गायों में चार दशमलव चार दशमलव छः परसेंट। फिर कमी तो संख्या की दृष्टि से भेड़ों में बारह लाख की कमी हुई है, बकरी में नौ लाख की, ऊँट में एक दशमलव एक तीन लाख की। प्रतिशत की दृष्टि में कमी, गधों में इकहत्तर दशमलव तीन एक परसेंट की कमी हुई है, खच्चर में साठ दशमलव तीन तीन परसेंट की कमी हुई है, सुअर में चौंतीस दशमलव आठ सात परसेंट की कमी हुई है, ऊँट में चौंतीस दशमलव छः नौ परसेंट की कमी हुई है, भेड़ में तेरह दशमलव नौ पाँच परसेंट की कमी हुई है, घोड़ों में दस दशमलव आठ पाँच कमी हुई है और बकरी में तीन दशमलव आठ एक परसेंट की कमी हुई है। अतः भैंस व गाय को छोड़कर शेष सभी पशुओं की संख्या में कमी हुई है। कुल पशुओं में विभिन्न पशुओं का अनुपात, तो बकरी ये छत्तीस दशमलव तीन नौ परसेंट है, गाय चौबीस दशमलव पाँच चार परसेंट, भैंस चौबीस दशमलव एक एक परसेंट, भेड़ तेरह दशमलव नौ दो परसेंट। कुल प्रतिशत कितना है? निन्यानवे प्रतिशत। अतः राज्य के कुल पशुधन में निन्यानवे प्रतिशत योगदान इन चार पशुओं का है, शेष पशु मात्र एक प्रतिशत हैं। संपूर्ण राजस्थान में, संपूर्ण देश में राजस्थान का स्थान तो ऊँट के मामले में फर्स्ट में है, बकरी के मामले में भी फर्स्ट है, गधे के मामले में भी फर्स्ट है, है ना, भैंस के मामले में सेकंड है, कुल पशुधन में सेकंड है राजस्थान उत्तर प्रदेश के बाद, है ना। सर्वाधिक पशुधन वाले जिले, न्यूनतम पशुधन वाले जिले, सर्वाधिक पशुधन बाड़मेर में है, जोधपुर में है, जयपुर में है और उदयपुर में। बाड़मेर, जोधपुर, जयपुर, उदयपुर। न्यूनतम पशुधन वाले जिले तो धौलपुर, कोटा, सवाई माधोपुर, बारां। धौलपुर, कोटा, सवाई माधोपुर, बारां। पशु घनत्व 2019 में एक सौ पशु प्रति वर्ग किलोमीटर था, अब ये जो कि मतलब 2019 में एक सौ छियासठ है ना बचा है, जबकि 2012 में एक सौ उनहत्तर पशु प्रति वर्ग किलोमीटर था। सर्वाधिक पशु घनत्व डूंगरपुर में है चार सौ चौंतीस, बांसवाड़ा में तीन सौ तिरानवे, दौसा में तीन सौ दस और जयपुर में दो सौ उनहत्तर। न्यूनतम पशुधन तो पशु घनत्व ये जैसलमेर में है बासठ, बीकानेर में निन्यानवे, बारां में एक सौ तेरह और चूरू में एक सौ पंद्रह। प्रमुख पशुधन तो बकरी सर्वाधिक बाड़मेर में, न्यूनतम धौलपुर में, है ना। प्रमुख नस्लें कौन कौन सी हैं? तो प्रमुख नस्लें प्रमुख नस्लें हैं अलवरी या जखराना, अलवर में पाई जाती है। अलवरी या जखराना ये कहाँ पाई जाती है? अलवर में। सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल है ये। फिर शेखावटी नस्ल सीकर, चूरू, झुंझुनू में पाई जाती है। यह काजरी के वैज्ञानिकों द्वारा विकसित की गई बिना सींग वाली नस्ल है। मारवाड़ी या लोही पश्चिमी राजस्थान, जोधपुर, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर में मांस के लिए प्रसिद्ध है ये। सिरोही नस्ल ये सिरोही और जालौर में मांस व दूध हेतु। पर्वतसरी नस्ल ये नागौर और अजमेर में, नागौर और अजमेर में या सिरोही व हरियाणवी नस्ल का मिश्रण है। बरबरी नस्ल ये पूर्वी राजस्थान में होती है, सबसे सुंदर नस्ल है बरबरी नस्ल पूर्वी राजस्थान। जमुनापरी नस्ल हड़ौती क्षेत्र में होती है। नोट है कि रामसर अजमेर में बकरी वंश की नस्ल सुधार हेतु तो प्रजनन फार्म स्थापित किया गया है, जहां स्विट्जरलैंड के अल्पाइन व टोगन बर्ग नस्ल के बकरों का पालन किया जाता है तथा इन सिरोही नस्ल के साथ संकरण द्वारा नई नस्लों का विकास किया जा रहा है। भेड़ वंश सर्वाधिक है ये बाड़मेर में, न्यूनतम बांसवाड़ा में। प्रमुख नस्लें नाली नस्ल है ये गंगानगर हनुमानगढ़ में, इसके ऊन के रेशे की लंबाई सर्वाधिक होती है। फिर मगरा नस्ल है बीकानेर में, इसे चकरी या बीकानेरी चौकला कहा जाता है। पूगल बीकानेर में, जैसलमेरी जैसलमेर व जोधपुर में, इसमें सर्वाधिक ऊन प्राप्त होता है। मारवाड़ी बाड़मेर, जालौर, जोधपुर, पाली राज्य में सर्वाधिक भेड़ें इसी नस्ल की हैं। खेरी नस्ल नागौर जोधपुर में ऊन गलीचे बनाने हेतु उपयुक्त। चोकला नस्ल ये सीकर, चुरू, झुंझुनू में इस नस्ल में सर्वश्रेष्ठ प्रकार की ऊन प्राप्त होती है, इसे भारतीय मेरिनो भी कहा जाता है। मालपुरी टोंक और जयपुर में इस नस्ल से मोटे ऊन प्राप्त होते हैं, जिससे ऊनी नमदे बनाए जाते हैं। चुनाड़ी या चनोथर ये चित्तौड़गढ़, उदयपुर, डूंगरपुर इस नस्ल में कान सर्वाधिक लंबे होते हैं। बागड़ी नस्ल तो ये पूर्वी राजस्थान में पाई जाती है। बागड़ी भेड़ की विदेशी नस्लें तो रूसी मेरिनो है, टोंक जयपुर सीकर में होती है। टेम्बुले डोरसेंट ये टोंक में होती है। कोरिडेल चित्तौड़गढ़ में। गौवंश सर्वाधिक बीकानेर और उदयपुर में, न्यूनतम धौलपुर में।
फिर प्रमुख नस्लें तो राठी राठी ये बीकानेर, गंगा सागर, हनुमानगढ़, चुरू चुरू में पाई जाती है। यह पाकिस्तान की साहिवाल व लाल सिंधी तथा भारत के हरियाणवी नस्ल का मिश्रण मिश्रण है। यह पाकिस्तान की साहिवाल एवं लाल सिंधी तथा भारत की हरियाणवी नस्ल का मिश्रण है, परंतु इसमें सर्वाधिक अंश साहिवाल नस्ल का है। इसकी उत्पत्ति भी पाकिस्तान के साहिवाल क्षेत्र से मानी जाती है। यह देसी गोवंश में सर्वाधिक दूध देने वाली एवं सर्वश्रेष्ठ नस्ल है, जिसे राजस्थान की कामधेनु भी कहा जाता है। इस नस्ल के संवर्धन हेतु नोहर में प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया है। नोहर में थार पारकर बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर, गंगानगर। मूल उत्पत्ति स्थान मलाड़ी बाड़मेर है। यह राठी के पश्चात दूसरी श्रेष्ठ नस्ल है जो दूध उत्पादन में प्रसिद्ध है। थार पारकर नस्ल संवर्धन हेतु जैसलमेर के चांधन में एक बुल मदर फार्म स्थापित किया गया है, जिससे थार पारकर नस्ल के बैल तैयार किए जाते हैं। संचौरी तो संचौर और जालौर में इसका आ, है ना ठिकाना है। संचौरी द्विप्रयोजनी नस्ल है जो दुग्ध उत्पादन एवं भार ढोने हेतु पाली जाती है। कांकरेज ये जालौर, सिरोही, उदयपुर, पाली, बाड़मेर यह भी द्विप्रयोजनी है। इस नस्ल के सींग सर्वाधिक मोटे एवं लंबे पाए जाते हैं। गिर रिंडा या अजमेरा ये अजमेर राजसमंद उदयपुर में पाई जाती है। इसका मूल उत्पत्ति स्थल गुजरात का गिर क्षेत्र है। यह भी द्विप्रयोजनी नस्ल है। नागौरी नस्ल तो नागौर, जोधपुर, बीकानेर में होती है। इसकी मूल उत्पत्ति स्थल नागौर सुहालक प्रदेश है। इस नस्ल के बैल सर्वाधिक मजबूत, तेज दौड़ने वाले, इस कार्य हेतु सर्वश्रेष्ठ होते हैं। हरियाणवी नस्ल तो सीकर, चुरू, झुंझुनू, हनुमानगढ़ में इस नस्ल का पालन दुग्ध उत्पादन हेतु किया जाता है। इसकी ऊंचाई अधिक व रंग सफेद तथा माथे की हड्डी उभरी होती है। मेवाती या कोठी नस्ल पूर्वी राजस्थान में होती है। अलवर व भरतपुर में वजन ढोने हेतु इसका उपयोग किया जाता है। मालवी नस्ल यह दक्षिण पूर्वी राजस्थान का हड़ौती क्षेत्र, मूल उत्पत्ति स्थल माल, मालवा क्षेत्र एमपी। विदेशी नस्ल तो इसमें जर्सी है, यूएसए में होती है। रेड डेन रेड डेन ये डेनमार्क में, लिस्टिन हॉलैंड ये नीदरलैंड में होती है। भैंस सर्वाधिक जयपुर और अलवर में, न्यूनतम जैसलमेर में। प्रमुख नस्लें मुर्रा, खुंडी, मुर्रा ये अलवर, भरतपुर, जयपुर, सीकर, झुंझुनू, चूरू, हनुमानगढ़, गंगानगर में होती है। यह भैंस की सर्वश्रेष्ठ नस्ल है जिससे सर्वाधिक दूध उत्पादन होता है। इसके सींग पूरी तरह से मुड़े हुए गोल घुमावदार होते हैं। इस नस्ल के संवर्धन हेतु कुम्हेर भरतपुर प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया। सूरती तो दक्षिण पश्चिमी राजस्थान में होती है। मूल उत्पत्ति स्थान सूरत गुजरात है। मेहसाना दक्षिण तथा दक्षिण पश्चिम राजस्थान, उत्पत्ति स्थान मेहसाना गुजरात। जाफराबादी दक्षिण पश्चिम राजस्थान, उत्पत्ति स्थल गुजरात। भदावरी पूर्वी राजस्थान, उत्पत्ति स्थल उत्तर प्रदेश। रथ या राठ पूर्वी राजस्थान, उत्पत्ति स्थल उत्तर प्रदेश। नागपुरी पूर्वी व दक्षिण पूर्वी राजस्थान।
फिर सर्वाधिक ये जो ऊँट हैं ये सर्वाधिक जैसलमेर में पाए जाते हैं। प्रमुख नस्लें हैं बीकानेरी नस्ल बीकानेर में, जोधपुरी जोधपुर में, जैसलमेरी जैसलमेर में, सिंधी पश्चिम राजस्थान में, जालौरी जालौर में, कच्छी दक्षिण पश्चिम दक्षिण पश्चिम राजस्थान में, फिर मेवाड़ी मेवाड़ में, मलावी हड़ौती में, अलवरी अलवर में, गुरहा उत्तर पूर्वी राजस्थान में, खराई ये गुजरात के कच्छ के रन में पाए जाते हैं खराई। नाचना ऊँट ये जैसलमेरी टाइप के होते हैं और गोमट ऊँट ये जोधपुरी होते हैं। 2014 में ऊँट को राजस्थान का राज्य पशु घोषित किया गया था। 2015 में एक अधिनियम पारित कर ऊँट के वध व नैतिक व्यापार को प्रतिबंधित कर दिया गया। घोड़े तो मलाड़ी प्रकार के घोड़े ये बाड़मेर में यह घोड़े की श्रेष्ठ नस्ल है। मारवाड़ी जोधपुर में, काठियावाड़ी दक्षिण पश्चिम राजस्थान में। कुक्कुट सर्वाधिक अजमेर में होता है। नस्लें कड़कनाथ डूंगरपुर और बांसवाड़ा में होता है और बनराजा। राजकीय कुक्कुट प्रशिक्षण संस्थान अजमेर में अजमेर में। पशु अनुसंधान एवं प्रजनन केंद्र राष्ट्रीय राष्ट्रीय उष्ट्र अनुसंधान केंद्र ये जोहड़ बीड़ बीकानेर में है। जोहड़ बीड़ बीकानेर में है। केंद्रीय पशु प्रजनन फार्म ये सूरतगढ़ गंगानगर में है। गौवंश प्रजनन केंद्र राठी ये नोहर नोहट नोहर हनुमानगढ़ में है। बुल मदर फार्म थारपारकर ये चांदन जैसलमेर में है। भैंस अनुसंधान केंद्र बल्लभ नगर उदयपुर में है। भैंस प्रजनन केंद्र कुम्हेर भरतपुर और डग झालावाड़ में है। अश्व अनुसंधान केंद्र कैरू जोधपुर में है। गौ संवर्धन germ plasma station frozen semen bank देसी नस्ल हेतु नारवा खींचियान जोधपुर में, विदेशी नस्ल के लिए बस्ती जयपुर में। केंद्रीय भेड़ व ऊन अनुसंधान केंद्र अविकानगर टोंक में है। केंद्र पश्चिमी क्षेत्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र अविकानगर में है। बकरी विकास एवं चारा उत्पादन केंद्र ये रामसर अजमेर में है। सूकर प्रजनन फार्म ये अलवर में। पशु रोग तो वायरस जनित रोग इसमें खुरपका मुंहपका है, ये भेड़ बकरी गाय में होता है। पशु माता ये सभी पशुओं में हो सकती है। सीप पॉक्स भेड़ में, गोट पॉक्स बकरी में, ब्लू टंग ये भेड़ में, रेबीज कुत्तों में, लंपी गाय में, स्वाइन फ्लू सुअर में, रानीखेत मुर्गियों में, बर्ड फ्लू मुर्गियों। जीवाणु जनित रोग तो लंगड़ा बुखार, प्लीहा प्लीहा ज्वार, टिटनेस क्षय ये सभी पशुओं में हो सकता है। प्रोटोजोआ जनित रोग में सर्रा और ऊँट है। जीवाणु जनित रोगों में फड़किया भेड़ में होता है और ग्लेड ग्लेडर्स ये घोड़ा में होता है। पशु मेले दस पशु मेले लगते हैं। वीर तेजाजी मेला ये पर्वतसर नागौर में लगता है। तो वीर ते, वीर तेजाजी का मेला पर्वतसर नागौर में लगता है। बलदेव पशु मेला ये मिर्ता सिटी नागौर में लगता है। रामदेव पशु मेला मानासर में लगता है। चंद्रभागा पशु मेला ये झालरा पाटन झालावाड़ में लगता है। गोमती सागर पशु मेला झालरा पाटन झालावाड़ में। यशवंत पशु मेला भरतपुर में। महाशिवरात्रि पशु मेला करौली में। कार्तिक पशु मेला पुष्कर अजमेर में। गोगामेड़ी पशु मेला गोगामेड़ी हनुमानगढ़ में। मल्लीनाथ जी पशु मेला ये तिलवाड़ा बाड़मेर में लगता है। फिर पशु से संबंधित योजनाएं तो गोपाल योजना 1990 से शुरू हुई है।
गोवंश नस्ल सुधार एवं युवाओं को रोजगार हेतु शुरू की गई थी। फिर कामधेनु योजना ये उन्नीस सौ संतानवे से चल रही है। गोवंश के नस्ल सुधार हेतु पशु प्रजनन फार्मों की स्थापना हेतु animal disease monitoring and surveillance scheme ये गाय एवं भैंस को रोगमुक्त बनाने हेतु लागू की गई है। राजीव गांधी कृषि एवं पशुधन विकास मिशन 2010 में पशु विकास नीति के उद्देश्यों को पूरा करने हेतु शुरू किया गया। राष्ट्रीय पशु धन मिशन 2014-15। भामाशाह पशु बीमा योजना 2014-15, इसके अंतर्गत पाँच बड़े पशु तथा पाँच बड़े पशु या पचास छोटे पशु प्रति परिवार का बीमा करवाया जा सकता है, जिसमें S T S C B P L परिवारों को सत्तर प्रतिशत एवं अन्य को पचास प्रतिशत अनुदान सरकार द्वारा किया जाएगा। उष्ट्र प्रजनन प्रोत्साहन योजना 2016 से आती है। इस योजना के अंतर्गत ऊँट के प्रजनन पर दस हजार रुपये प्रोत्साहन दिया जाता है। आविका कवच योजना 2004, 9, 18 में लागू। भेड़ के बीमा हेतु तथा भेड़ पालक के बीमा हेतु आविका पालन आविका पाल जीवन रक्षक योजना शुरू की गई। आविका पाल जीवन रक्षा योजना। मुख्यमंत्री दुग्ध उत्पादन मुख्यमंत्री दुग्ध उत्पादक संबल योजना 2019 में, इसके अंतर्गत दुग्ध उत्पादकों को दो रुपये प्रति लीटर अनुदान दिया जाता था, जो वर्ष 2022-23 में बढ़ाकर पाँच रुपये प्रति लीटर कर दिया गया। पशु मित्र योजना 2022 में राज्य में प्रशिक्षित पशुधन सहायकों एवं चिकित्सकों को उचित मानदेय पर पशुओं के टीकाकरण, कृत्रिम गर्भाधान एवं पशुओं के इलाज हेतु नियुक्त करना। फिर मुख्यमंत्री कामधेनु योजना 2023 में चालीस हजार रुपये प्रति पशु सहित अधिकतम दो पशुओं का बीमा करवाने से संबंधित है ये। उष्ट संरक्षण योजना 2022-23 में चालू है। इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है? पशु प्रजनन नीति 2007 में आई थी, 2007 में। गाय एवं भैंस प्रजनन नीति 2014-15 में, 2014-15 में। पशु विकास बोर्ड 2015 में, पशु विकास पशुधन विकास बोर्ड 2015 में। राजस्थान पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान विश्वविद्यालय बीकानेर में, बीकानेर में।